नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे उत्तरप्रदेश स्पेशल में सामान्य अध्ययन यानी कि GS का संपूर्ण रिवीजन, जो कि आपके आने वाले EXAM RO/ARO यानी कि समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो है आपका कि सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए कौन सा घराना जाना जाता है? तो यह इटावा को जाना जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई थी किस वर्ष में? तो यह 1975 में भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना की गई थी। अगला आपका उत्तर प्रदेश में मार मृदा पाई जाती है कहाँ पर? तो यह झांसी में पाया जाता है। अगला आपका शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी थी किसने? तो रहीमुद्दीन खान ने दी थी। अगला आपका मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है कहाँ पर? तो यह गोवर्धन में आयोजित किया जाता है आपका। नेक्स्ट आपका प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया कहाँ पर? तो यह आपका प्रयागराज इलाहाबाद में खोला गया था। नेक्स्ट आपका वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है कौन सी जनजाति है? तो वह आपका जौनसारी जनजाति है। नेक्स्ट आपका काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन हैं? तो बाबू शिव प्रसाद गुप्त जो हैं यह काशी विद्यापीठ के संस्थापक हैं। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रैवल मार्ट का आयोजन किया गया कहाँ पर? तो यह लखनऊ में आयोजन किया गया था। अगला है आपका रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो यह प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो यह है आपका हथकरघा उद्योग। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की कौन से पंचवर्षीय योजना में? तो 10वीं पंचवर्षीय योजना में। अगला प्रश्न है आपका कि उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की गई है कहाँ पर? तो यह लालगंज रायबरेली में स्थापना की गई है। और अगला है आपका कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है कहाँ? तो यह पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना की गई कहाँ पर? तो यह आगरा में स्थापना की गई है। नेक्स्ट आपका गंगा यमुना गोमती एवं झेलम नदियों में से एक उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है कौन सी नदी? तो झेलम नदी जो है आपका उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। गंगा यमुना और गोमती जो है यह उत्तर प्रदेश से होकर के गुजरती हैं। अगला दिया गया आपका कथन दिया गया है, तो कथन और कारण से प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश मूलतः एक कृषक राज्य है, कथन है आपका, कारण दिया गया है उसके कुल मुख्य कर्मियों में 59.3% कृषि कार्य करते हैं। तो आपका जो सही हो जाएगा ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है।
अगला प्रश्न है आपका, भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है? तो उत्तर प्रदेश की कोटि जो है दू, दूसरा है आपका दो हज़ार अठारह उन्नीस के आंकड़ों के अनुसार। नेक्स्ट है आपका, उत्तर प्रदेश की नई कृषि नीति में कृषि विकास दर निर्धारित की गई है, तो पाँच दशमलव एक प्रतिशत जो है निर्धारित की गई है वर्ष दो हज़ार ग्यारह सॉरी वर्ष दो हज़ार तेरह की कृषि नीति के अनुसार। अगला प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का प्रमुख नकदी फसल जो है वह गन्ना है। नेक्स्ट है आपका, प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है कहाँ पर? तो यह चित्रकूट में स्थापित किया गया है। और अगला है आपका, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की स्थापना उत्तर प्रदेश में की गई है कहाँ पर? तो यह लखनऊ में जो है गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना की गई है। और अगला प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय जाना जाता है किस नाम से? तो वह राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय नाम से जाना जाता है। कहाँ पर है? तो यह आपका प्रयागराज में है। नेक्स्ट है आपका, संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वह कौन सा है? तो भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय है वह। नेक्स्ट आपका, भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय कब बना? तो यह आपका 24 अक्टूबर 2000 को डीम्ड विश्वविद्यालय यानी कि डीम्ड यूनिवर्सिटी बना। अगला आपका, उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो यह जो है आपका इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो अट्ठारह सौ सतासी में इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क स्थापित है कहाँ पर? तो यह लखनऊ में स्थापित है। नेक्स्ट है आपका, रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है किस नदी पर? तो यह बेतवा नदी पर बनाया गया है रानी लक्ष्मीबाई बांध। अगला है आपका, उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है कहाँ? तो यह सहारनपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान स्थापित किया गया है कहाँ? तो यह जायस अमेठी में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट आपका, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान अवस्थित है तो यह लखनऊ में अवस्थित है। नेक्स्ट आपका, सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो यह आपका झांसी में स्थित है। और अगला आपका सुमेलित करने के लिए दिया जाता है आपसे, तो एक तरफ संस्थान दे दिया जाता है और दूसरी तरफ स्थान। तो पहला है आपका खाद्य अनुसंधान एवं विश्लेषण केंद्र कहाँ है? तो ये आपका लखनऊ में है। खाद्य पार्क कहाँ पर है? तो ये आपका नोएडा में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? तो यह मेरठ में है। उसके बाद भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ है? तो ये आपका कानपुर में है। नेक्स्ट है, शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपका प्रयागराज में स्थित है।
और अगला है कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपका आगरा में स्थित है। और अगला है सही कथन पूछा जाता है कौन सा है? तो तीसरी रेल कोच फैक्ट्री रायबरेली में स्थापित की गई है, ये आपका जो है सही है। और उत्तर प्रदेश में फिरोजाबाद कांच उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ये भी आपका सही है। और यूपी डेस्को इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग के अंतर्गत एक निगम है, ये भी सही है। और प्रथम पॉलिएस्टर रेशा फैक्ट्री उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में स्थापित किया गया है, तो ये भी आपका सही है। नेक्स्ट आपका गंगा एक्सप्रेसवे योजना है, तो यह उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है गंगा एक्सप्रेसवे। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश की गोमती, रामगंगा, बेतवा एवं शारदा नदियों में से किनका उद्गम स्थल हिमालय में नहीं है? तो गोमती एवं बेतवा नदी का जो है उद्गम स्थल हिमालय में नहीं है। नेक्स्ट आपका doctor Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है कहाँ पर? तो ये आपका कानपुर में स्थित है। नेक्स्ट आपका सुमेलित करने के लिए दिया जाता है, एक तरफ नगर दिया गया है, दूसरी तरफ उत्पाद। तो रेणुकूट जो है यह एल्यूमिनियम उद्योग के लिए आपका प्रसिद्ध है। ऋषिकेश एंटीबायोटिक के लिए फेमस है। मेरठ यह खेल के सामान के लिए प्रसिद्ध है। अलीगढ़ यह ताले के लिए प्रसिद्ध है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश के प्रथम ऊर्जा शिक्षा पार्क की स्थापना प्रस्तावित है कहाँ? तो यह प्रयागराज इलाहाबाद में प्रस्तावित है। नेक्स्ट है आपका सुमेलित है, तो सुमेलित करने के लिए दिया जाता है केंद्र दे दिया जाएगा एक तरफ, दूसरी तरफ उद्योग। तो आंवला जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपका जो है उर्वरक के लिए प्रसिद्ध है। मोदी नगर यह रबड़ उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। बाराबंकी पाली फाइबर के लिए प्रसिद्ध है। कानपुर जो है यह विस्फोटक के लिए प्रसिद्ध है। आगे भी जो है आपका सुमेलित करने के लिए दिया जाता है स्थान है, उद्योग है। तो फिरोजाबाद जो है किस उद्योग के लिए जाना जाता है? कांच की चूड़ियों के लिए। कानपुर या चमड़े के सामान के लिए। नजीबाबाद प्लाईवुड के लिए और सहारनपुर कागज़ और लुगदी के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है आपका, तो एक तरफ जो है औद्योगिक संस्थान दिया गया है, दूसरी तरफ नगर। तो इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज रायबरेली और नैनी दो जगह पे है, तो जो भी रहेगा आप ऑप्शन में उसे लगा सकते हैं। तो इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज यहाँ रायबरेली दिया गया है, तो ये आपका सही है। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री कहाँ है? तो झांसी में है। कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ पर है? तो ये आपका कानपुर में है। और उर्वरक कारखाना कहाँ है? तो ये आपका फूलपुर में है। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का निर्वाचन होता है, तो यह पंचायत की सीमा क्षेत्र के निर्वाचन सूची में सम्मिलित सभी निर्वाचकों द्वारा इसी क्षेत्र के निर्वाचकों में से जो है ग्राम प्रधान का निर्वाचन होता है। अगला आपका किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ हुआ था किस प्रदेश में? तो उत्तर प्रदेश में हुआ था। और अगला है गैंडे को पुनर्वासित करने का कार्य किस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है। यह उत्तर प्रदेश का एकमात्र जो है राष्ट्रीय उद्यान है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। अगला आपका 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत कितना है? तो सतहत्तर दशमलव तीन कहीं कहीं लिखा रहता है या सतहत्तर दशमलव दो आठ, तो ये सही है आपका।
और महिला साक्षरता कितना है? तो संतावन दशमलव दो है। और टोटल साक्षरता उत्तर प्रदेश का कितना है? तो सड़सठ दशमलव सात कहीं कहीं लिखा रहता है और कहीं कहीं जो है छः सात। तो ये जो है आपका सही सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका जनसंख्या दो हज़ार सॉरी जनसंख्या 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश 10 लाख की जनसंख्या वाले नगरीय संकुलन का सही क्रम कौन सा है? तो ये है आपका कानपुर, फिर लखनऊ, फिर गाजियाबाद, फिर आगरा, वाराणसी, मेरठ, फिर जो है आपका प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद। अगला आपका 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे अधिक जनसंख्या का घनत्व धारण करता है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला जो है वह आपका गाजियाबाद है। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो ये आपका लखीमपुर खीरी है और सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला जो है वह आपका हापुड़ है। अगला आपका उत्तर प्रदेश की जनसंख्या नीति का लक्ष्य महिलाओं की विवाह आयु को 19.5 वर्ष तक बढ़ाना था किस वर्ष? तो यह 2016 तक ही इसका लक्ष्य था। नेक्स्ट आपका वर्ष 2000 में घोषित उत्तर प्रदेश की जनसंख्या नीति का प्रमुख उद्देश्य सकल प्रजनन दर को घटाकर 2.1 तक करना था किस वर्ष? तो यह भी आपका 2016 तक था। और अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की अधिकतम घनी आबादी एवं न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले क्रमशः कौन से हैं? तो सर्वाधिक घनी आबादी वाला उत्तर प्रदेश का जिला गाजियाबाद है और न्यूनतम घनी आबादी वाला जिला जो है वह ललितपुर है। अगला है आपका जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे कम साक्षर वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम साक्षर वाला जिला जो है श्रावस्ती है और सर्वाधिक साक्षरता जो है वह गौतम बुद्ध नगर का है। अगला आपका धार्मिक समुदाय जिसका उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है तो वह आपका सिख है। नेक्स्ट आपका कथन दिया गया है कि भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़ा हुआ राज्य है। कारण है कि राज्य के विभिन्न भागों के विकास स्तर में स्पष्ट भिन्नता मिलती है। तो यहाँ ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, ये जो है आपका सही होगा। अगला है उत्तर प्रदेश का आगरा, प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद, कानपुर एवं लखनऊ में से कौन सा नगर राष्ट्रीय महामार्ग उन्नीस जी क्यू पूर्व में इसे एन एच टू कहा जाता था द्वारा जोड़ा नहीं जाता है? तो लखनऊ जो है एन एच टू के द्वारा जो है जुड़ा हुआ नहीं है। अगला है आपका जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ एवं सोनभद्र में से कौन जनपद प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता है? तो सोनभद्र जनपद जो है वह प्रयागराज से सीमा नहीं बनाता है। नेक्स्ट आपका कथन ये दिया गया कि उत्तर प्रदेश मूलतः एक ग्रामीण राज्य है। कारण आर है कि उसकी कुल जनसंख्या का केवल बाईस दशमलव तीन प्रतिशत नगरों में रहती हैं। तो यहाँ ए तथा आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है।
अगला है आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है, तो एक तरफ जो है जिला दिया गया, दूसरी तरफ मुख्यालय। तो जालौन का मुख्यालय कहाँ है? तो उरई में है। कानपुर देहात का मुख्यालय अकबरपुर माटी में है। भदोही यानी कि संत रविदास नगर का मुख्यालय ज्ञानपुर में है और कुशीनगर का मुख्यालय पडरौना में है। सिद्धार्थ नगर का मुख्यालय जो है नौगढ़ में है और अंबेडकर नगर का मुख्यालय कहाँ है? तो अकबरपुर में है। नेक्स्ट है आपका सुमेलित है, तो जो है भोक्सा का सम जनजाति है बिजनौर हो जाएगा, खरवार सोनभद्र में, सहरिया जनजाति ललितपुर हो जाएगा, थारू जनजाति महाराजगंज। नेक्स्ट आपका सुरहा ताल जिसका नाम है जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका बलिया जिले में स्थित है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है? तो यह हस्तिनापुर वन्यजीव विहार है। अगला है आपका मेरठ जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातात्विक सामग्री प्रतिबिंबित करती है किसको? तो यह हड़प्पा संस्कृति को प्रतिबिंबित करती है। नेक्स्ट आपका यूपी को कालांतर में दिए गए नामों एवं उनके वर्षों का सुमेलन है। तो उत्तर पश्चिमी कब जाना जाता था? तो 1836 ईस्वी में। उत्तर पश्चिमी प्रांत आगरा और अवध 1877 में कहा जाता था। आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत 1902 में कहा जाता था। संयुक्त प्रांत कब किया गया? 1937 में। और उत्तर प्रदेश कब किया गया? तो यह 1950 में, 24 जनवरी 1950 को जो है इसका नाम उत्तर प्रदेश कर दिया गया। तभी से जो है 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला आपका सुमेलित है, तो टेराकोटा के लिए जो है आपका गोरखपुर प्रसिद्ध है। लकड़ी के खिलौनों के लिए वाराणसी, चीनी मिट्टी बर्तन के लिए चिन्हट प्रसिद्ध है। नेक्स्ट आपका धुरिया लोक नृत्य का संबंध जो है आपका बुंदेलखंड से है। और नेक्स्ट है सुमेलित है, तो सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित करने के लिए दिया जाता है। कर्मा का संबंध हो जाएगा आपका सोनभद्र से, धीवर कहार से हो जाएगा और नटवरी का संबंध हो जाएगा पूर्वांचल से। अगला आपका कार्तिक एक लोक नृत्य है, कहाँ का? तो यह बुंदेलखंड का है। रसूलन बाई, मोतीबाई एवं सिद्धेश्वरी देवी संबंधित हैं किससे? तो यह बनारस घराने से संबंधित हैं। बेगम अख्तर किससे संबंधित हैं? तो यह पटियाली घराने से संबंधित हैं बेगम अख्तर। अगला है आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है, तो जोश का संबंध जो है किस कहाँ से है? मलिहाबाद से है। रघुपत सहाय फिराक का संबंध है गोरखपुर से, इनको रघुपत सहाय फिराक गोरखपुरी के नाम से भी जाना जाता है। जिगर का संबंध हो जाएगा मुरादाबाद से और चकबस्त का संबंध होगा लखनऊ से। अगला है आपका उत्तर प्रदेश के मुख्य लोकगीत कौन से हैं? तो बिरहा है, कजरी है, रसिया एवं आल्हा, यह उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोकगीत हैं। नेक्स्ट है आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है लोकगीत और उनका क्षेत्र। बिरहा का संबंध हो जाएगा आपका पूर्वांचल से, रसिया का ब्रजभूमि से, आल्हा का हो जाएगा बुंदेलखंड से और कजरी का संबंध हो जाएगा मिर्जापुर से।
अगला भी आपका जो है सुमेलित करने के लिए दिया गया है, देवा मेला कहाँ लगता है? तो ये आपका बाराबंकी में लगता है। आल्हा, महोबा, कर्मा का संबंध हो जाएगा आपका सोनभद्र से, कजरी का संबंध हो जाएगा मिर्जापुर से। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपका लखनऊ में स्थित है। और मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो ये आपका लखनऊ में भी स्थित है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान की स्थापना की गई है कहाँ पर? तो यह रामपुर में स्थापना किया गया है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? कौशाम्बी है, प्रसिद्ध है, कई बार पूछा गया है, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है कौशाम्बी। नेक्स्ट आपका भारत कला भवन, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका वाराणसी में स्थित है भारत कला भवन। और अगला है जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला एवं पुरुष संख्या का अनुपात यानी कि आपका लिंगानुपात पूछा गया है, तो 912 महिलाएँ प्रति हजार पुरुष हैं। तो उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात पूछा जाएगा तो कितना है 2011 जनगणना के अनुसार 912। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थित है? तो नरौरा में स्थित है। नरौरा कहाँ है? तो यह बुलंदशहर में है। नेक्स्ट आपका गैस आधारित विद्युत संयंत्र कौन सा है? तो औरैया एवं दादरी है। अगला है आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है, तो एक तरफ जनपद है, दूसरी तरफ खनिज। तो सोनभद्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? चूना पत्थर। ललितपुर में तांबा और प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में सिलिका बालू। अगला आपका उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं लाइमस्टोन और डोलोमाइट। अगला आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है, कोयला का संबंध होगा आपका सोनभद्र से, बलुआ पत्थर हो जाएगा मिर्जापुर, सिलिका बालू प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद और यूरेनियम उत्पादन जो है वह आपका ललितपुर में। ललितपुर जो है एक ऐसा जिला है उत्तर प्रदेश का जहाँ पर यूरेनियम का उत्पादन किया जाता है और ललितपुर में तांबा का भी जो है उत्पादन किया जाता है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किन्हें कहा गया है? तो जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है उन्हें जो है उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक कहा गया है। अगला आपका देश में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है किसका? तो गेहूँ का है, गन्ना, आलू, दुग्ध और कुल खाद्यान्न का उत्तर प्रदेश जो है अग्रणी उत्पादक है। नेक्स्ट आपका लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं किस जनपद में? तो मिर्जापुर और सोनभद्र जनपद में लाल मिट्टी पाई जाती है। अगला आपका देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो पंद्रह प्रतिशत जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला आपका उत्तर प्रदेश का पारीछा बाँध किस नदी पर अवस्थित है? तो पारीछा बाँध जो है बेतवा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है, तो गंगा जो है वह वाराणसी का हो जाएगा, गोमती नदी के किनारे जो है सुल्तानपुर स्थित है, राप्ती नदी के किनारे गोरखपुर है और सरयू नदी के किनारे जो है आपका अयोध्या स्थित है।
और अगला आपका उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना कौन सा है? तो गोकुल बैराज परियोजना जो है उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है। नेक्स्ट आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है, तो एक तरफ तीर्थ स्थल का नाम दिया गया है, दूसरी तरफ नगर या स्थान। तो चक्र तीर्थ कहाँ है? तो नैमिषारण्य है। नैमिषारण्य जो है यह सीतापुर जनपद में है। अगला है गोविंद देव मंदिर, यह वृंदावन में है। उसके बाद जो है आपका सलीम चिश्ती की दरगाह फतेहपुर सीकरी में है। बौद्ध एवं जैन मंदिर कहाँ है? तो यह कौशाम्बी में है। नेक्स्ट आपका प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार पर मेला लगता है कहाँ? तो देवा शरीफ बाराबंकी में लगता है। अगला आपका उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया था? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को सबसे पहले उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया था, जबकि उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय पूछा जाएगा तो वह हो जाएगा आपका इलाहाबाद विश्वविद्यालय। अगला है आपका हिंदुस्तानी एकेडमी, जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास हेतु स्थापित किया गया था, कहाँ स्थित है? तो हिंदुस्तानी एकेडमी प्रयागराज में स्थित है। अगला आपका परहिया जनजाति निवास करती है कहाँ? तो यह सोनभद्र में निवास करती है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण है इसकी निकटता शक्ति के स्रोत से। अगला आपका लखनऊ योजना का संबंध किससे है? तो यह सड़कों के विकास से है। अगला आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है कनक भवन कहाँ है? तो यह आपका अयोध्या में है। कामदगिरी पर्वत चित्रकूट में है। कालिंजर दुर्ग कहाँ है? तो यह बांदा में है। अगला आपका सैयद सालार मेला आयोजित होता है कहाँ पर? तो यह बहराइच में आयोजित किया जाता है सैयद सालार मेला। नेक्स्ट आपका सुमेलित करने के लिए दिया जाता है, एक तरफ पारंपरिक मेला दिया गया है, दूसरी तरफ उनका आयोजन स्थल। तो पशु मेला कहाँ लगता है? तो यह बटेश्वर आगरा में आयोजित किया जाता है। ध्रुपद मेला वाराणसी में लगता है। गोविंद साहब मेला यह अम्बेडकर नगर में आयोजित किया जाता है। माघ मेला प्रतिवर्ष जो है प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में लगता है। अगला आपका उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? तो यह है शारदा नहर। नेक्स्ट आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया है अमीर खुसरो का संबंध हो जाएगा कासगंज से, मिर्जा गालिब का संबंध होगा आगरा से, जोश का संबंध होगा मलिहाबाद से और राम प्रसाद बिस्मिल का संबंध हो जाएगा शाहजहांपुर से। अगला है आपका आगरा स्थित दयालबाग संबंधित है किससे? तो यह राधा स्वामी पंथ से संबंधित है। और नेक्स्ट है आपका कथन दिया गया है उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत द्वारा मुख्य कर परिस्थिति तथा संपत्ति पर लगाया गया होता है। कारण आर है यह कर जिला पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी लोगों पर लगाया जाता है। तो यहाँ आपका ए सही है परंतु आर जो है वो आपका गलत है। अगला है आपका सही सुमेलित है। तो एक तरफ जो है आपका कांग्रेस का अधिवेशन वर्ष दिया गया, दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अधिवेशन का स्थान। तो अट्ठारह सौ बानवे में जो है इलाहाबाद में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था प्रयागराज में, 1905 में वाराणसी में आयोजित किया गया था, 1936 में लखनऊ में और 1946 में मेरठ में।
नेक्स्ट आपका उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह आपका प्रयागराज में स्थित है। गोविंद बल्लभ पंत सागर अवस्थित है सोनभद्र जनपद में। नेक्स्ट आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया एक तरफ औद्योगिक केंद्र और दूसरी तरफ प्रमुख उद्योग। तो आगरा जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है। कानपुर चमड़े के सामान के लिए प्रसिद्ध है। मेरठ खेलकूद के सामान के लिए प्रसिद्ध है। मुरादाबाद धातु पात्र के लिए जो है प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है अब आपका यहाँ भी जो है सही सुमेलित दिया गया है, एक तरफ पारंपरिक कला या शिल्प, दूसरी तरफ उनका संबंध स्थान। मिट्टी के बर्तन का संबंध हो जाएगा खुर्जा, उसके बाद काष्ठ नक्काशी सहारनपुर से हो जाएगा, काष्ठ पादुका यानी कि खड़ाऊं का संबंध होगा पीलीभीत से, और जरी का काम कहाँ होता है? तो यह बरेली में होता है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश सरकार ने फैसला किया है कि ताज ट्रेपीजियम जोन को पर्यावरण मित्रवत ग्रीन पावर प्रदान करें। वह ग्रीन पावर क्या है? तो खोई पर आधारित पावर का सह उत्पादन जो है ये सही हो जाएगा आपका। और अगला है यमुना एक्सप्रेसवे है, तो यह ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है यमुना एक्सप्रेसवे। नेक्स्ट है आपका भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह आपका झांसी में स्थित है। और अगला है बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था कहाँ पर? तो ये सरगना में, जो कि मेरठ के पास है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है कहाँ? तो यह इटावा में किया जा रहा है। और जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थापित किया जा रहा है कहाँ पर? तो यह आपका ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर में स्थापित किया जा रहा है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ किया गया था किस वर्ष? तो दिसंबर 2005 में किया गया था। अगला आपका उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं कहाँ पर? तो यह झांसी में आकर के मिलते हैं। अगला है आपका उत्तर प्रदेश में विकसित किए जा रहे बौद्ध परिपथ में शामिल हैं, तो सारनाथ है, कुशीनगर है, कपिलवस्तु, पिपराहवा जिसको कहा जाता है, कौशाम्बी, श्रावस्ती और संकिसा इसमें शामिल हैं। अगला आपका उत्तर प्रदेश का वह जनपद जहां अल्प समुदाय का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, तो वह है आपका रामपुर। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश सरकार की महत्वाकांक्षी गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना का विस्तार उत्तर प्रदेश के किन दो परस्पर अधिकतम दूरी वाले जनपदों के मध्य प्रस्तावित है? तो मेरठ एवं प्रयागराज के मध्य प्रस्तावित है, लगभग 600 किलोमीटर इसकी लंबाई होगी। अगला है आपका स्वतंत्रता पश्चात उत्तर प्रदेश यानी कि संयुक्त प्रांत के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो वह थी सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट है आपका सुमेलित है, एक तरफ स्थान दिया गया, दूसरी तरफ स्मारक यानी या भग्नावशेष। तो कौशाम्बी जो है कहाँ इसमें है आपका घोषित राम मठ, कुशीनगर में है रामाभर स्तूप, सारनाथ में है धमेक स्तूप और श्रावस्ती में है सहेत महेत। अगला आपका उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत का अध्यक्ष निर्वाचित होता है, तो जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा अपनों में से ही जिला पंचायत का अध्यक्ष निर्वाचित होता है। अगला है आपका सुमेलित दिया गया है, एक तरफ नगर दिया गया, दूसरी तरफ हवाई अड्डा, तो मिलान करने के लिए दिया जाता है। लखनऊ में कौन सा हवाई अड्डा है? तो अमौसी हवाई अड्डा है। वाराणसी में बाबतपुर है, कानपुर में चकेरी हवाई अड्डा है, आगरा में खेरिया हवाई अड्डा है। अगला आपका उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? सारस अथवा क्रौच जो है उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है। और नेक्स्ट आपका सुमेलित दिया गया है, वृंदावन मंदिर कहाँ है? तो ये आपका मथुरा में है। जे के मंदिर कानपुर में है, विश्वनाथ मंदिर वाराणसी में है, देवी पाटन मंदिर है तुलसीपुर बलरामपुर जनपद में है। अगला आपका फर्रुखाबाद जाना जाता है किसके लिए? तो हाथ की छपाई के लिए प्रसिद्ध है फर्रुखाबाद। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों का क्रम जो है कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या इलाहाबाद प्रयागराज में है, उसके बाद मुरादाबाद में है, फिर गाजियाबाद, फिर आजमगढ़, उसके बाद जो है लखनऊ में है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में नगरीय संख्या की उच्चतम वृद्धि रही है, तो 1971 से इक्यासी के दौरान जो उत्तर प्रदेश में नगरीय जनसंख्या की उच्चतम वृद्धि दर रही है। अगला आपका सही कथन है कि उत्तर पश्-, सॉरी, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उद्योगों का सर्वाधिक केंद्रीकरण है और पूर्वी उत्तर प्रदेश में राज्य की लगभग 20% औद्योगिक इकाइयाँ हैं तथा औद्योगिक दृष्टि से बुंदेलखंड सर्वाधिक पिछड़ा क्षेत्र है। ये जो है आपका सही है। और अगला हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव आयोजित किया जाता है कहाँ पर? तो यह आपका आगरा में आयोजित किया जाता है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो यह 18 जून 2001 को शुरू हुआ था किसान मित्र योजना। अगला है उत्तर प्रदेश में उगाई जाने वाली फसलों में न्यूनतम अवधि किसकी है? तो मूंग की है। अगला आपका आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो प्रतापगढ़ है। और अगला है उत्तर प्रदेश में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जहां स्थापित किया गया है वह जगह है, तो इलाहाबाद प्रयागराज में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है उर्दू को उत्तर प्रदेश की भाषा के रूप में सरकारी मान्यता प्रदान कब की गई? तो यह उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में की गई थी, कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में देश के प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई है? तो यह गाजियाबाद में किया गया है। और अगला आपका उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना की गई है कहाँ पर? तो ग्रेटर नोएडा में किया गया है आपका। और नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यह है आपका बरेली। और अगला है गैसोहाल की पायलट परियोजना उत्तर प्रदेश में कब शुरू की गई थी, कहाँ? तो यह आंवला बरेली में शुरू किया गया था आपका गैसोहाल की पायलट परियोजना। और अगला आपका तालीम उत्तर प्रदेश सरकार की एक योजना है, तो यह दूरदर्शन द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा प्रदान करने हेतु प्रारंभिक स्तर के सभी छात्रों को उर्दू भाषा में परिचित कराने हेतु तालीम योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट आपका दुधवा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कहाँ पर? तो यह लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। अगला आपका उत्तर प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार स्थित है, तो यह उन्नाव जनपद में स्थित है। और अगला 2001 से 11 के दौरान उत्तर प्रदेश में साक्षरता प्रतिशतता में लगभग वृद्धि हुई है कितना? तो ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है।
अगला आपका 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता कितना है? तो संतावन दशमलव दो प्रतिशत जो है, यानी कि संतावन दशमलव एक आठ प्रतिशत है, कहीं कहीं संतावन दशमलव दो भी आपका सही हो जाएगा। तो महिला साक्षरता पूछा जाएगा तो संतावन दशमलव दो या संतावन दशमलव एक आठ प्रतिशत और पुरुष साक्षरता सतहत्तर दशमलव तीन, ओवरऑल साक्षरता उत्तर प्रदेश का सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत। अगला आपका वर्तमान में उत्तर प्रदेश में मंडलों और जनपदों की संख्या कितना है? तो उत्तर प्रदेश में कुल अट्ठारह मंडल एवं पचहत्तर जनपद हैं इस समय। अगला प्रश्न आपका, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियों की संख्या है किसकी? तो गोंड समूह की सर्वाधिक जनसंख्या है। अगला आपका बखीरा पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो यह संत कबीर नगर में स्थित है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश की ऐतिहासिक, पुरातात्विक एवं कलात्मक निधि की देखरेख करने के लिए स्थापित संस्कृति विभाग की कार्य हैं कौन सा? तो उसका संरक्षण तथा प्रदर्शन, उसका प्रकाशन तथा उसका अभिलेखीकरण उसके प्रमुख कार्य हैं। अगला आपका लोक नृत्य राहुला का संबंध है उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र से? तो बुंदेलखंड क्षेत्र से है। और अगला आपका सुमेलित दिया गया है, लच्छू महाराज का संबंध होगा कथक से, फयाज खान का ध्रुपद से, सिद्धेश्वरी देवी ठुमरी गायिका हैं, तलत महमूद यह गजल गायक हैं। अगला आपका सुमेलित दिया गया है, यहाँ भी बिरहा का संबंध हो जाएगा भोजपुरी से, कजरी अवधि से, मल्होर कौरवी और रसिया का संबंध हो जाएगा ब्रजी से। अगला आपका जलवायु के दृष्टिकोण से उत्तर प्रदेश विभाजित किया गया है, तो नौ सस्य जलवायु क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश विभाजित किया गया है। अगला आपका महर्षि वाल्मीकि आश्रम स्थापित है कहाँ पर? तो यह बिठूर में स्थापित है। ध्यान से देखिएगा, महर्षि वाल्मीकि आश्रम लिखा गया है, महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहाँ स्थापित है? तो यह बिठूर में स्थापित है। कहाँ पर है? तो यह कानपुर के पास है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थापित है? तो यह नरौरा बुलंदशहर में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई है, तो यह ललितपुर जिले में की गई है। और अगला है 2011 से 15 अवधि के संदर्भ में उत्तर प्रदेश में पुरुषों की जीवन प्रत्याशा कितना रहा है? तो तिरसठ दशमलव चार वर्ष रहा है। और अगला आप सुमेलित दिया गया बटेश्वर मेला कहाँ लगता है? यह आपका आगरा में लगता है। देवा मेला बाराबंकी में, हरिदास जयंती मेला यह वृंदावन में लगता है, नौचंदी मेला यह आपका मेरठ में लगता है। और अगला है उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जिस आयु वर्ग तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जा रही है वह कौन सा है? तो चौदह वर्ष तक के बच्चों को जो है निःशुल्क शिक्षा के लिए जो है प्राथमिक उच्च प्राथमिकता दी जा रही है। और अगला है आपका हिंडाल्को स्थापित है, तो यह आपका रेणुकूट सोनभद्र में स्थापित है। और अगला आपका उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य है तो औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना।
अगला आपका उत्तर प्रदेश शासन ने संगीत रत्न पुरस्कार जिसकी स्मृति में प्रारंभ किया हुए हैं, तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान की स्मृति में जो है यह शुरू किया गया था। और अगला है चुनारगढ़ में अनूप वेदिका है जिनकी वे हैं, तो भर्तृहरि हो जाएगा आपका। और अगला है काशीराम कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है, तो यह आपका बांदा में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है कहाँ पर? तो यह आपका गोरखपुर जनपद में होता है। और अगला है उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र में न्यूनतम वर्षा कहाँ होता है? तो यह आपका मथुरा जनपद में होता है। और अगला है 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार चावल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो दूसरा स्थान है 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार। अगला आपका उत्तर प्रदेश में संतरे एवं लीची का प्रमुख उत्पादक जिला कौन सा है? तो यह है आपका सहारनपुर। नेक्स्ट है आपका निचली गंगा नहर का उद्गम स्थल कौन सा है? तो यह है नरौरा बुलंदशहर। अगला है उत्तर प्रदेश का मानचेस्टर कहा जाता है किसे? तो कानपुर को कहा जाता है। और अगला है Indian Institute of Vegetable Research स्थित है, तो यह आपका वाराणसी में स्थित है। और अगला है उत्तर प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो यह उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया था। और अगला आपका उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, तो यह आपका बेतवा नदी पर निर्मित है। और अगला है भारत में किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? तो यह उत्तर प्रदेश का जो है लोकसभा में अस्सी सीटें हैं और राज्यसभा में कितने हैं? तो इकतीस सीटें हैं। अगला है आपका उत्तर प्रदेश में होली के त्यौहार पर लठमार होली मनाई जाती है कहाँ पर? तो यह बरसाना में मनाया जाता है। और अगला है गुरु द्रोणाचार्य का जन्म स्थल कंपिल स्थित है कहाँ पर? तो यह आपका फर्रुखाबाद जनपद में स्थित है। और अगला है भातखंडे संगीत महाविद्यालय स्थित है, यह लखनऊ में स्थित है। और अगला है भूगर्भिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश प्राचीनतम भूभाग है किसका? तो यह गोंडवाना लैंड का भूभाग है। और अगला है प्राचीन जलोढ़ मिट्टी ऊंचाई वाले भागों में पाई जाने वाली को जाना जाता है किस नाम से? तो यह राढ़ के नाम से जाना जाता है। और अगला है चलास नामक घास बहुतायत मात्रा में पाई जाती है कहाँ? तो यह बुंदेलखंड क्षेत्र में पाई जाती है चलास नामक घास। अगला आपका वायु अपरदन से उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक प्रभावित जिले कौन से हैं? तो यह है आपका मथुरा एवं आगरा। और अगला है आपका सुमेलित दिया गया है, एक तरफ जनपद दूसरी तरफ उनका मुख्यालय। तो गौतम बुद्ध नगर का मुख्यालय नोएडा में है, सिद्धार्थ नगर का नौगढ़ में है, संत कबीर नगर का खलीलाबाद में है और अमरोहा का मुख्यालय जो है अमरोहा में है आपका। अगला उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद पर सर्वाधिक चार बार अब तक कितने व्यक्तियों ने सुशोभित किया है? तो तीन व्यक्तियों ने, कौन कौन? नारायण दत्त तिवारी, एन डी तिवारी, चंद्रभान गुप्त और मायावती, सुश्री मायावती। अगला है आपका उत्तर प्रदेश में विधान परिषद का गठन किया गया था कब? तो यह उन्नीस सौ सैंतीस में किया गया था।
और अगला है राहुल सांकृत्यायन संस्थान संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो ये आपका गोरखपुर में स्थित है। और अगला है प्रसिद्ध गीता प्रेस कहाँ है? तो यह भी आपका गोरखपुर में है। और प्रसिद्ध धार्मिक पत्रिका कल्याण का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो ये भी आपका गोरखपुर से होता है। और अगला है नाथ नगरी के रूप में कौन प्रसिद्ध है? तो गोरखपुर प्रसिद्ध है। अगला है संत कबीर के निर्माण स्थली है मगहर। महर्षि दधीचि आश्रम कहाँ स्थित है? तो यह आपका सीतापुर में स्थित है। और अगला है नैमिषारण्य कहाँ स्थित है? तो यह भी आपका सीतापुर जनपद में है। और अगला है एक हाथ में रुमाल तथा दूसरे हाथ में आईना लेकर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो वह है छपेली नृत्य। अगला आपका कहार जाति द्वारा मांगलिक अवसर पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो यह आपका धीवर राग। और अगला है आयुर्वेद महोत्सव मनाया जाता है कहाँ पर? तो यह आपका झांसी में मनाया जाता है। और अगला है दीपावली पर शोक मनाते हैं कौन से जनजाति के लोग? तो थारू जनजाति के लोग दीपावली पर शोक मनाते हैं। अमीर खुसरो की जन्मस्थली है पटियाली कासगंज। और अगला है उत्तर प्रदेश में थारू विकास परियोजना प्रारंभ की गई थी, तो यह दो अक्टूबर 1980 को किया गया था। अगला है उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो यह आपका प्रयागराज में है। और उत्तर सॉरी पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो यह गोरखपुर में है। तो रेलवे का जो है दो मुख्यालय उत्तर प्रदेश में है, एक तो उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय, दूसरा पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय। अगला है कन्हर सिंचाई परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य कौन कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश है, झारखंड और छत्तीसगढ़ है। अगला आपका उत्तर प्रदेश को न्यूनतम सीमा रेखा से स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? तो यह आपका हिमाचल प्रदेश, सहारनपुर से लगा हुआ है। और अगला आपका उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? तो मध्य प्रदेश है, वह उत्तर प्रदेश के ग्यारह जिलों को जो है टच करता है। और अगला है आपका सर्वाधिक प्रदेशों को स्पर्श करने वाला उत्तर प्रदेश का जिला कौन सा है? तो यह है आपका सोनभद्र, वह चार प्रदेशों को जो है टच करता है, मध्य प्रदेश को, उसके बाद छत्तीसगढ़ को, फिर जो है झारखंड, उसके बाद जो है बिहार। तो चार राज्यों को जो है स्पर्श करता है सोनभद्र जनपद। अगला आपका उत्तर प्रदेश से अधिक क्षेत्रफल वाले राज्य कौन-कौन से हैं? तो क्षेत्रफल के क्रम में जो है उत्तर प्रदेश का आपको पता होगा चौथा स्थान है, सबसे बड़ा है राजस्थान पहले स्थान पर है, दूसरे पर है मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र और चौथे पर जो है आपका उत्तर प्रदेश है। अगला है आपका सुमेलित दिया गया है एक तरफ जो है, तो झांसी जो है आपका नगर निगम है, मछली शहर नगर पंचायत है, टुंडला नगर पालिका परिषद है, सैफई जो है ये आपका क्षेत्र पंचायत है। तो ये मिलान करने के लिए दिया जाता है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई होती है, तो जून जुलाई के दौरान जो है उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई होती है। और नेक्स्ट है आपका सुमेलित करने के लिए एक तरफ जो है संस्थान दिया गया है, दूसरी तरफ स्थान। तो सेंट्रल ड्रग इंस्टीट्यूट कहाँ है? तो लखनऊ में है। सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट आगरा में है आपका। मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान प्रयागराज में है। और Indian Institute of Sugar Technology कहाँ है? तो ये आपका कानपुर में है।
नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं? तो चरकुला है, पाई डंडा है, राई है, कर्मा, नटवरी और सैरा, ये सभी उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य हैं। और अगला है आपका सुमेलित दिया गया है, एक जो है आल्हा का संबंध हो जाएगा बुंदेलखंड से, बिरहा का हो जाएगा पूर्वांचल से, चैती का संबंध हो जाएगा ब्रज से, कजरी का संबंध होगा अवध से। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातीय जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? तो ये आपका सोनभद्र है। और भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश की 10 नई आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजातियों के रूप में कब सूचीबद्ध किया? तो 2003 में कई बार पूछा गया है यह प्रश्न आपका। और अगला है उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई थी? तो यह उन्नीस सौ बानवे में लागू की गई थी, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में प्रथम जैव प्रौद्योगिकी पार्क स्थापित किया गया कहाँ? लखनऊ में स्थापित किया गया। और नेक्स्ट आपका सुमेलित दिया गया है, एक तरफ नगर कस्बा दिया गया है, दूसरी तरफ नदी। बिठूर जो है गंगा नदी के किनारे स्थित है, गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे है, जौनपुर यह गोमती नदी के किनारे है, कौशाम्बी यमुना नदी के किनारे है और प्रतापगढ़ जो है ये आपका सई नदी के किनारे स्थित है। अगला है आपका कि 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी कहाँ पर? तो यह प्रतापपुर देवरिया उत्तर प्रदेश में जो है स्थापित की गई थी। और अगला है उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम स्थापित है कहाँ पर? तो यह कानपुर में स्थापित है। और अगला है संस्थानों और स्थानों का सुमेलन इस प्रकार है। तो Indian Institute of Rice Research कहाँ है? तो हैदराबाद में है। और Indian Institute of Wheat and Barley Research कहाँ है? तो यह आपका करनाल में है। और Indian Institute of Maize Research कहाँ है? तो यह लुधियाना में है। और Indian Institute of Pulses Research कहाँ है? तो यह आपका कानपुर में है। और भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान ये आपका बरेली में स्थित है। और भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी, जौनपुर, प्रयागराज एवं गाजीपुर जनपदों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन सा है? तो वाराणसी जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से इनमें सबसे छोटा है। अगला आपका उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ नवासी में द्वितीय राजभाषा घोषित किया गया था उर्दू को। अगला आपका 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की पुरुष साक्षरता, इसके पहले भी हम बताए हैं सतहत्तर दशमलव दो आठ या सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत। अगला आपका वर्तमान में उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितना है? तो उत्तर प्रदेश में वर्तमान में छः केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश की फसल गहनता लगभग है कितना? तो एक सौ तिरपन प्रतिशत है। और अगला है कौमी आवाज़ पत्र का आरंभ किया गया था किसके द्वारा? तो जवाहरलाल नेहरू तथा रफ़ी अहमद किदवई के द्वारा कौमी आवाज़ पत्र का प्रारंभ किया गया था। अगला है आपका उत्तर प्रदेश के किस एक जनपद में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? तो आप सभी को पता होगा बलिया में चित्तू पांडे के नेतृत्व में किया गया था।
अगला है आपका उत्तर प्रदेश में आलू का अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह मेरठ में है। और भारतीय घास एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में है। और भारतीय वनस्पति शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो लखनऊ में है। और उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान काउंसिल अवस्थित है कहाँ पर? तो ये आपका शाहजहाँपुर में है। नेक्स्ट है, अब तक उत्तर प्रदेश में महिला मुख्यमंत्री रही हैं तो दो जो है महिला मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। पहले जो रही हैं वह सुचेता कृपलानी, उसके बाद जो है मायावती। अगला आपका उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है तो उत्तर प्रदेश का सीमा जो है उत्तराखंड से लगता है, हिमाचल प्रदेश से, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड एवं दिल्ली से जो है उत्तर प्रदेश की सीमा लगता है। अगला आपका गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय है नोएडा में। और अगला है यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो पुरुषोत्तम दास टंडन यह उत्तर प्रदेश विधानसभा के पहले अध्यक्ष थे। अगला आपका उत्तर मध्य क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र अवस्थित है, यह प्रयागराज इलाहाबाद में है। और शाकंभरी देवी मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? सहारनपुर में, इंपॉर्टेंट है। और अगला है प्रयागराज स्थित अल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण कब किया, किसके नाम पर किया गया है? तो यह चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पर किया गया है। अगला है विख्यात भारत माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह वाराणसी में है। और अगला है उत्तर प्रदेश से संबंध शास्त्रीय नृत्य प्रारूप कौन सा है? तो यह आपका कथक। और अगला है उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना की गई थी किस वर्ष? तो उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया है। और अगला है आपका उत्तर प्रदेश में विश्वविद्यालयों की संख्या जिनके नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर पर रखे गए हैं, तो दो विश्वविद्यालय ऐसे हैं। अगला आपका उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना हुई थी तो यह वर्ष 1960 में की गई थी। अगला है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नामक नक्षत्रशाला कहाँ स्थित है? तो यह आपका रामपुर में है। और अगला है पेपर टेक्नोलॉजी संस्थान सहारनपुर में है आपका। और अगला है उत्तर प्रदेश विज्ञान नगरी कहाँ स्थित है? तो यह लखनऊ में है। और अगला है बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? तो वैशाली में। और अगला है कालपी नगर स्थित है, तो यह यमुना नदी के तट पर स्थित है। और अगला है पंडित रामप्रसाद बिस्मिल को कहाँ पर फांसी दी गई थी? तो गोरखपुर में जो है फांसी दी गई थी। और अगला है सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है, तो अभी बताएं इसके पहले हम जो है चार राज्यों की सीमाएं स्पर्श करती हैं, कौन कौन से? तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। अगला है आपका उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो न्यायमूर्ति विशंभर दयाल उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे। और अगला है पंचायती राज प्रणाली में पंचायत समिति गठित होती है, तो यह आपका खंड स्तर पर गठित होता है। अगला है दादरी, चुनार, चुर्क तथा डाला सभी में कारखाने हैं जो उत्पादित करते हैं किस चीज़ का? तो यह सीमेंट का उत्पादन करते हैं। अगला आपका भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो यह हापुड़ है। और सबसे बड़ा जो है वह आपका लखीमपुर खीरी है, लखीमपुर खीरी।
अगला है आपका उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो यह एक जुलाई से सात जुलाई के बीच मनाया जाता है। अगला है राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र एन सी ओ एफ कहाँ स्थित है? तो यह आपका गाजियाबाद में है। और अगला जो 2011 की जनगणना में उत्तर प्रदेश की उच्चतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो यह है आपका गौतम बुद्ध नगर। और सर्वाधिक लिंगानुपात पूछा जाएगा तो हो जाएगा आपका जौनपुर। और अगला आपका उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? तो यह आपका लखनऊ में है। और केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पौधों का अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह आपका लखनऊ में है। और अगला है उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व किसको समर्पित है? तो यह ऋषि व्यास को समर्पित है। और नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन बढ़ाने में कौन सा कारक सबसे अधिक प्रभावी है? तो यह आपका उन्नत किस्म के बीजों का बढ़ता प्रयोग। अगला है आपका उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सोयाबीन की फसल मुख्यतः उगाई जाती है? तो यह बुंदेलखंड बुंदेलखंड क्षेत्र में जो है सोयाबीन की फसल उगाई जाती है। तो दोस्तों जो है ये था आपका उत्तर प्रदेश स्पेशल से जुड़े महत्वपूर्ण GS के प्रश्न, जो कि आपके आने वाले exam R O A R O यानी कि समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ से ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसका Objective क्वेश्चन भी जो है आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, उसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसे भी देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।